Hello friends, welcome. आज के वीडियो में मैं आपको हैंगिंग हैंड टॉवल बनाना सिखाऊंगी, जिसे आप अपने किचन या बाथरूम में हैंग करके यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने ये सबसे पहले एक हैंकी लिया है। तो ये मैंने छोटा वाला लिया है, अगर आप चाहें तो इससे जो बड़ा साइज़ होता है वो भी ले सकते हैं। यहाँ मैंने एक कपड़े का पीस भी लिया है, इसकी लंबाई है 10 इंच और इसकी विड्थ है 5 इंच। तो ये फैब्रिक अगर आप थोड़ा मोटा लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यहाँ मैंने एक स्ट्रिप भी लिया है फैब्रिक का, इसकी लंबाई है 10 इंच और इसकी विड्थ है 1 इंच। तो हमें इस तरह ये तीन पीसेस लेने हैं फैब्रिक के। अब हम इस वाले फैब्रिक के पीस को इस तरह बीच से फोल्ड करेंगे और साइड में सिलाई देंगे। तो जो सीधा साइड है वो हमने अंदर की तरफ रखा है और उल्टी तरफ हम फैब्रिक के सिलाई देंगे। तो हमें दो तरफ सिलाई देना है, इस तरफ और इस तरफ। तो इस तरह हमें एल शेप में सिलाई देना है। और ये रहा स्ट्रिप, इसे भी हम फोल्ड देंगे। तो ये देखिए इस तरह दोनों तरफ से हम छोटा-छोटा फोल्ड लेंगे और इस तरह फोल्ड देते हुए सिलाई दे देंगे। ये देखिए सिलाई हमने दे दी है दोनों तरफ एल शेप में, और यहाँ हमने स्ट्रिप पे भी सिलाई दे दी है। अब हम इसका इस तरह फोल्ड करके सेंटर निकालेंगे। ये हमने सेंटर निकाल दिया है। अब इस जगह से हम स्टिच थोड़ा सा उधेड़ लेंगे इस तरह। ये देखिए हमने स्टिच थोड़ा सा उधेड़ लिया है और ये जो हमने स्ट्रिप बनाई थी इस तरह इसका एक लूप बनाते हुए हम इस लूप वाले साइड को इस होल से अंदर की तरफ डालेंगे। तो करीबन 2 से 2.5 इंच का लूप आपने अंदर की तरफ इस तरह डालना है और बाकी बचे हुए जगह पे हमें स्टिच दे देना है यहाँ पे। तो ये देखिए हमने यहाँ स्टिच दे दी है और ये जो एक्स्ट्रा बचा हुआ स्ट्रिप है इसे हम कट कर देंगे। ये हमने कट करके इसे निकाल दिया है। अब हम इसे सीधा करेंगे। तो ये देखिए ये हमारा लूप इस तरह बनके तैयार है हैंग करने के लिए। तो ये एरिया रेडी हो चुका है। अब हम इस टावल को इस पीस के साथ अटैच करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले हम टावल में कुछ प्लीट्स दे देंगे और उन्हें पिन कर लेंगे।
ये देखिए, हमने प्लीट्स इस तरह बना दिए हैं। अब इन प्लीट्स वाले एरिया को हमने इस पीस पे फिक्स करना है। तो उससे पहले हम आधा इंच का कपड़ा अंदर की तरफ इस तरह फोल्ड कर लेंगे। आधा इंच के कपड़े को ये देखिए इस तरह हमने फोल्ड कर लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे प्रेस दे दें जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाएगा, निकलेगा नहीं। और अब हम इस प्लीटेड एरिया को यहाँ पे अंदर की तरफ एडजस्ट करेंगे। इस तरह इसे अच्छे से एडजस्ट करके रखें और यहाँ ऊपर की तरफ हम स्टिच दे देंगे। ये देखिए स्टिच हमने दे दी है और हमारा हैंड टॉवल इस फैब्रिक के पीस के साथ अटैच हो गया है और हमारा हैंगिंग टॉवल बनके तैयार है। आप चाहें तो इसे इसी तरह यूज़ कर सकते हैं या फिर इस जगह पे आप कुछ डेकोरेटिव पीस भी लगा के इसे और सुंदर बना सकते हैं। तो यहाँ मेरे पास ये एक डेकोरेटिव बटन है, इसे मैं फैब्रिक ग्लू की मदद से यहाँ पे चिपका दूँगी। तो ये देखिए ये और ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। आप चाहें तो कुछ लेसेस का भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए ये हमारा हैंगिंग टॉवल बनके तैयार है। इसे आप अपने किचन टॉवल की तरह यूज़ कर सकते हैं या फिर बाथरूम में भी रख सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे पेज को लाइक करना ना भूलें। मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.